Bollywood के कई सितारे फिल्मों के अलावा अपनी धन दौलत और शान शौकत के लिए जाने जाते हैं, जिनमें अभिनेता Salman Khan का नाम भी शामिल है, जो आज बजरंगी भाईजान के नाम से जाने जाते हैं। वहीं Bigg Boss 14 की जानी मानी कंटेस्टेंट राखी सावंत भी खूब सुर्खियों में है। ये तो ये दोनों ही बॉलीवुड के बेहतरीन कलाकार हैं, लेकिन क्या आप जानते हैं कि दोनों ही कलाकार आज एक दूसरे के साथ एक गहरा बॉन्ड शेयर करते हैं, जिसके बारे में शायद ही किसी को कुछ पता हो। तो इसलिए आज की इस वीडियो में हम आपको इन दोनों के बीच के कनेक्शन से रूबरू करवाएंगे, जिसे जानकर आप भी हैरान रह जाएंगे। अगर आप भी जानना चाहते हैं तो बने रहिए मेरे साथ इस वीडियो के अंत तक। साथ ही इन दोनों कलाकारों के लिए आप हमारी वीडियो को लाइक करना ना भूलें। साल 1988 में आई फिल्म बीवी हो तो ऐसी में एक सहायक अभिनेता के रूप में अपने अभिनय करियर की शुरुआत करने वाले अभिनेता Salman Khan आज किसी पहचान के मोहताज नहीं। इन्होंने अपने करियर में एक से बढ़कर एक कई सुपरहिट फिल्मों में काम किया और लोगों के दिलों को जीता है। वहीं बात करें राखी सावंत की तो वो एक डांसर के तौर पर जानी जाती हैं, पर राखी ने कई बेहतरीन फिल्मों में भी काम किया। उनकी पहली फिल्म साल उन्नीस सौ सत्तानवे में रिलीज हुई थी, जिसका नाम अग्नि चक्र है। हालांकि इस फिल्म में उन्हें उनकी असली पहचान नहीं मिली, जिसके बाद उन्हें कुरुक्षेत्र में गीता के किरदार में काम करने का मौका मिला, जिसमें उन्होंने अपने किरदार को बखूबी पर्दे पर उतारा था, जिसे देख उन्हें जोरू का गुलाम, जिस देश में गंगा रहता है, मुंबई कैंट डांस साला, एक कहानी जूली की और उपकेश जैसी कई शानदार फिल्मों में काम करने का मौका मिला। इस तरह इंडस्ट्री में उनकी पहचान बढ़ती गई और अभी भी राखी इंडस्ट्री में खूब धमाल मचा रही है। लेकिन अगर बात करें Salman Khan और राखी सावंत के कनेक्शन के बारे में, तो आपको बता दें कि दोनों के बीच आज गुरु और शिष्या का रिश्ता है। जी हाँ, अभिनेत्री राखी सावंत Salman Khan के दिल से बहुत रिस्पेक्ट करती हैं, साथ ही उन्हें अपना भगवान भी मानती हैं। वहीं सलमान भी राखी को अपना शिष्या मानते हैं। दरअसल बात यह है कि जब राखी की मम्मी कैंसर के ट्यूमर की बीमारी से पीड़ित थी तो सलमान ने ही राखी की काफी मदद की थी, जिसके बाद इन्होंने Salman Khan को मां की जान बचाने के लिए धन्यवाद देते हुए एक वीडियो शेयर किया। जी हाँ, राखी ने इंस्टाग्राम पर वीडियो संदेश जारी किया और बजरंगी भाईजान को धन्यवाद दिया। उन्होंने कहा कि उनकी मम्मी की सोमवार को कैंसर के ट्यूमर को हटाने के लिए सर्जरी होगी। उन्होंने बताया कि उन्हें चिंता करने की कोई बात नहीं है। राखी ने अपनी मम्मी से पूछा कि उन्हें क्या कहना है, तो राखी की मम्मी ने कहा, मैं सलमान जी को नमस्कार करती हूँ, मेरे जीसस को हम प्रार्थना करते हैं कि अब हमारे पास कुछ नहीं तो हम आपके ही हैं परमेश्वर। यीशु ने Salman Khan को एंजल बनाकर हमारे जीवन में भेजा और मेरे लिए आज Salman Khan खड़े रहे हैं, मेरा ऑपरेशन करवा रहे हैं, उनकी पूरी फैमिली मेरे साथ खड़ी है। मैं परमेश्वर को धन्यवाद करती हूँ। मेरे भगवान ने मुझे Salman Khan के रूप में एक परी दी है। ये उनके और उनके परिवार की वजह से है कि मैं यह पाने में सक्षम हूँ। ऑपरेशन किया गया और मैं भगवान और सलमान को धन्यवाद देती हूँ। जिसके बाद राखी ने भी सलमान का शुक्रिया अदा करते हुए कहा, आपने हमें दुनिया का सबसे अच्छा डॉक्टर दिया है। मैं प्रार्थना करती हूँ कि हर घर में आपके और सोहेल खान जैसे बेटे हो। मैं अपने माता पिता को, अपने परिवार को दो स्वर्गदूत देने के लिए धन्यवाद देती हूँ। और इसीलिए आज राखी सावंत सलमान को अपना भगवान मानती हैं और उनके दिल से बहुत इज्जत करती हैं। अभिनेत्री राखी सावंत तो आज सलमान को अपना भगवान मानती हैं, लेकिन क्या आप भी अपनी लाइफ में किसी को अपना भगवान मानते हैं? अगर हाँ तो आप हमें उनका नाम कमेंट बॉक्स में कमेंट करके जरूर बताएं। साथ ही बॉलीवुड इंडस्ट्री से जुड़ी ऐसी और तमाम खबरों को जानने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।